ओके, आशा करता हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो रेलवे जो है passenger trains को वापस रिस्टोर करेगा। भाई बहुत बढ़िया फैसला है। किराया ज़्यादा दे रहे होगे ना रेलवे का, आपको लगता नहीं है कि अरे यार ऐसा तो नहीं था कोविड से पहले, तीन तीन चार चार सौ रुपये आपने किराया ज़्यादा दिया है, कोई कंसेशन नहीं। जो सीनियर सिटीजन है साठ साल से ऊपर अक्सर उनका आधा किराया पड़ता है, लेकिन अब दोबारा से ऐसा होगा क्योंकि बड़ी बात यह है, अगर आप मालगाड़ियों मालगाड़ी को हटा दीजिए, अगर आप नॉर्मल passenger trains की बात करें तो भारत का सबसे बड़ा रेलवे नेटवर्क है पूरी दुनिया में। तेरह हजार के करीब ट्रेन चल रही हैं, चलती हैं तेरह हजार के करीब ट्रेन। प्रेजेंटली अभी साढ़े सत्रह सौ करीब ट्रेन चल रही हैं, तो बहुत ही कम ट्रेन है। मुझे अभी सोमनाथ जाना था और रामेश्वरम का भी मैं प्लान कर रहा था, तो मैं रामेश्वरम से कन्याकुमारी जाता तो मैंने भी देखा एक ट्रेन नहीं। मैंने कहा अरे यार, लेकिन ये रेलवे का बहुत बड़ा फैसला आ गया है कि आप स्पेशल ट्रेन है, अभी तो सब स्पेशल आपने देखा होगा ना, स्पेशल आगे लगा रहता है। अब स्पेशल ट्रेनें खत्म होके वापस से नॉर्मल ट्रेन चलाएंगे, नॉर्मल passenger train. तो भाई वही फिर से रेलवे स्टेशन पे भीड़ होगी, लेकिन ये कोई अच्छी बात नहीं है क्योंकि कोविड नाइन्टीन अभी गया नहीं है, कभी भी आ सकता है। तो बहुत ही ध्यान देना है हमको। यूरोप में हम ऑलरेडी देख रहे हैं कि वेव्स आ रही हैं, तो कभी भी ये सर उठा सकता है। फिलहाल रेलवे का बड़ा फैसला है कि हम वापस से passenger trains को रिस्टोर करेंगे और जो स्पेशल ट्रेन का टैग था उसको हटाएंगे। तो देखते हैं, यही है कि कोविड की वजह से पैसेंजर ट्रेन जो थी उनको हटा के स्पेशल ट्रेन चलाई गई थी। पहले तो वो भी बंद कर दी गई थी, बाद में फिर जब लेबर क्राइसिस हुई, माइग्रेंट क्राइसिस हुई तेरे, तो लेबर्स के लिए फिर स्पेशल ट्रेन चलाई गई, क्योंकि कोविड की वजह से लॉकडाउन लगा दिया, सब लेबर्स फंस गए और वो दर्दनाक तस्वीरें तो कोई भूल सकता नहीं है, तो उनके लिए फिर ट्रेन चलाई गई। तो पिछले साल मई 2020 में ये खत्म किया था, लेकिन फिर जब बहुत ज्यादा मांग उठी तो कुछ ट्रेन्स को रिज्यूम किया गया, कुछ इंपॉर्टेंट ट्रेन्स को रिज्यूम किया गया, इनको स्पेशल ट्रेन्स बोला गया। अब इसमें अगर आपका वेटिंग है तो आप चढ़ नहीं सकते, वेटिंग पहली बात किसी को दी ही नहीं जा रही थी, है तो चढ़ नहीं सकते, कंफर्म हो जाती तो अलग बात है। उतने ही लोग स्टेशन पे आएंगे। मैं पिछले साल अक्टूबर में गया था अहमदाबाद, आप समझिए कि मैं अहमदाबाद गया और स्टेशन बिल्कुल खाली, लखनऊ स्टेशन बिल्कुल खाली, थोड़ा सुकून भी लगा क्योंकि आमतौर पे इतनी ज्यादा भीड़ रहती है। मैंने कहा चलो बढ़िया है, तो ट्रेन में उतने ही लोग जाएंगे, एक्स्ट्रा लोग जाएंगे नहीं जितने अलाउड है, ठीक है। अब स्पेशल ट्रेन थी, नाम ही स्पेशल है, तो इसके टिकट प्राइस जो थे वो ज्यादा थे, हायर थे। रेगुलर ट्रेन में जितने प्राइस थे उससे ज्यादा इन्होंने चार्ज किया और कंसेशन भी नहीं था सीनियर सिटीजन्स के लिए। अब ये जो ट्रेन थी इनका जो नंबर शुरू हो रहा था जीरो से, है ना, तो वही है कोविड नाइनटीन की वजह से ये सारी ट्रेन से कैंसिल हो गई थी। उसके बाद जब आप एसी में जाते, जब वापस ट्रेन शुरू की गई, वो भी कुछ ट्रेन अट्ठारह सौ के करीब ट्रेनें शुरू, साढ़े सत्रह सौ के करीब ट्रेनें शुरू की गई थी। तो इसमें आप अगर एसी में जा रहे थे तो आपको ना कोई पर्दा भी नहीं था, तकिया भी नहीं थी, पिलोज, पिलो तो तकिया ही होती है, बेडशीट्स, ब्लैंकेट कुछ नहीं दे रहे थे, ये कुछ भी नहीं दे रहे थे, एवरीथिंग वॉज। लेकिन मुझे ये नहीं समझ आया किराया क्यों बढ़ाया, ये बहुत गलत, बहुत बेकार लगा मुझे, ये मुझे क्या सबको बेकार लगा, किराया क्यों बढ़ा दिया आपने कोविड नाइनटीन की वजह से? अरे भाई किराया कम करो, आपने और बढ़ा दिया। तो कोविड सर्ज की वजह से ट्रेन कैंसिल हुई और इस पर तो किसी ने बात ही नहीं की। तो शुरुआत में जब फर्स्ट लॉकडाउन के बाद रेलवे ने 15 पेयर्स ऑफ ऑल एसी, जितनी भी स्पेशल स्पेशल राजधानी ट्रेन थी, वो पहले रिज्यूम की 12 मई 2020 को। उसके बाद धीमे धीमे सर्विस रिस्टोर हुई और अभी 1744 ट्रेन जो है दे आर वर्किंग. लेकिन आप देखिए आपको पैसेंजर कितना, मतलब हमको एक्स्ट्रा पे करना पड़ता था। आपको अगर आप स्लीपर क्लास में जा रहे हैं आपको बीस रुपए एक्स्ट्रा देना पड़ता था, पेंट्री भी नहीं थी, वो बाहर से खाना आता था और उसमें कोई भी एडेड बेनिफिट नहीं थे, ठीक है। फिर उसके बाद जो रेल ट्रैवल कंसेशंस थे बहुत सारे पैसेंजर्स को मिलते थे, इसमें सीनियर सिटीजन सबसे ज्यादा नपे, उनको कुछ नहीं मिला कि भाई जैसा जो किराया सबके लिए वही आपको मिलेगा। और ये एक मई 2020 से ही स्पेशल ट्रेन का जो एक्स्ट्रा फेयर्स था ये इतना ही लिया जा रहा था। फिर ज्यादातर ट्रेन्स जब एक मई के बाद, मतलब उसके बाद ज्यादातर ट्रेन्स को रिस्टोर कर लिया गया, अभी ज्यादातर ट्रेन चल रही है और अब सब ट्रेन चलेंगी। बड़ी बात यह है कि किराए में कमी आएगी, किराए में कमी आएगी क्योंकि इसका क्रिटिसिज्म हुआ क्या पैसेंजर्स से क्यों ज्यादा किराया, मतलब क्या इसका लॉजिक क्या है? कोविड नाइनटीन में और बैंड बजी आप और किराया ज्यादा वसूल रहे हो और लोगों को पता भी नहीं था, मुझे भी बहुत बाद में पता चला। मैंने कहा अरे तेरे तो ज्यादा लगता है, पहले मुझे लगा पता नहीं कुछ होगा, ऊपर से एडिशनल बेनिफिट भी नहीं है। तो वही है, अब इसमें all Indian railway men federation employees का जो सबसे बड़ा यूनियन है, उन्होंने रेलवे मैनेजमेंट को क्रिटिसाइज किया कि आप स्पेशल ट्रेन इनको आप बहुत सारी रेगुलर ट्रेन के नंबर चेंज कर रहे हो, उनको स्पेशल ट्रेन का तमगा दे रहे हो और चार्ज ज्यादा कर रहे हो, इसका मतलब क्या है? मतलब आप बता दो इसका मतलब क्या है, क्यों है, मतलब स्पेशल के नाम पे कुछ स्पेशल तो है नहीं। तो यहाँ पे जो A I R F president है एन कन्हैया, उन्होंने बोला आप देखिए एसी फर्स्ट में अगर आप ट्रैवल कर रहे हैं तो आपको साढ़े चार सौ रुपए ज्यादा देना पड़ेगा, सेकंड एसी में तीन सौ बीस रुपए और फर्स्ट थर्ड एसी में डेढ़ सौ से दो सौ रुपए और स्लीपर क्लास में बीस रुपए। बहुत लोगों को लगेगा अरे कितना ही है यार, बहुत लोग दे भी देते हैं, लेकिन दोस्तों ये बहुत लोग ट्रैवल कर रहे हैं ना, देखिए पैसेंजर्स तो उतने ही है, जैसे ही लॉकडाउन हटा तो पैसेंजर्स तो उतने ही है, इनफैक्ट ज्यादा है, लेकिन ट्रेनें कम और किराया ज्यादा, ये चीज है। उसके बाद अगर लॉन्ग डिस्टेंस ट्रेन है तो उसका किराया और ज्यादा। इनको फेस्टिवल स्पेशल ट्रेन का नाम दिया गया। मैंने कहा अच्छा फ्लाइट से ना चले जाए भाई इतनी दूर दूर, ये चीज।
ये चीज अब नहीं बोलूँगा पक्का। Centre for railway information system, उन्होंने ये बोला कि सॉफ्टवेयर में अब नेसेसरी चेंजेस करिए, कुछ दिन बाद ही वो शुरू हो जाएगी, एकदम से नहीं, लेकिन अब मेरे ख्याल में एक हफ्ते के अंदर अंदर ये सब खत्म हो जाएगा और रेलवे जो है वापस जो पहले होता था तेरह हजार ट्रेन चलती थी वापस चलेंगे। मालगाड़ी को मिला लीजिए तो बीस हजार ट्रेन चलती है। तो अब ईच जोनल रेलवे को ये बोला गया है कि जो भी अरेंजमेंट्स आपको करना आप कर लो। स्टाफ को पहले से ही सब डिटेल्स दे दी गई है, तो डेटाबेस में अब चेंजेस आएंगे और उसके बाद कुछ ही दिनों में इसी नवंबर महीने के अंत तक ही आपको ट्रेन्स देखने को मिलेंगी, रेगुलर ट्रेन्स देखने को मिलेंगी, कोई स्पेशल ट्रेन नहीं। अक्सर जब वो अनाउंसमेंट होता था प्लेटफॉर्म पे तो आखिरी में स्पेशल जरूर लगा देते थे। Thank you so much. और आज सेल का आखिरी दिन है तो आप सेल का पूरा फायदा उठाएं। अ, सारे Courses पे एक्स्ट्रा थर्टी परसेंट ऑफ है।